Question number one, find the transpose of the following matrices. हमें यहाँ पर कुछ मैट्रिसेस गिवन हैं, हमें उनका ट्रांसपोज फाइंड करना है। तो ट्रांसपोज होता क्या है एक बार डिस्कस कर लेते हैं। ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स क्या होता है? अगर हम किसी मैट्रिक्स के रो और कॉलम को चेंज कर दें, रो को कॉलम बना दें और कॉलम को रो में चेंज कर दें, तो उससे हम ट्रांसपोज कहते हैं। अब मान लो हमारे पास कोई matrix A is equal to है, ये मान लिया हमारे पास है टू थ्री वन टू। अब इसका ट्रांसपोज निकालना है तो ट्रांसपोज को हम डिनोट करते हैं ए डैश से, मतलब ए का ट्रांसपोज। तो इसकी जो रॉ है, ये रोज होती हैं, जैसे कॉपी में लाइन होती है वैसे ही ये रोज होती हैं और वर्टिकली होती हैं, ये वर्टिकली होती हैं कॉलम। तो रॉ को कॉलम बना देना है, कॉलम को रॉ। तो जैसे टू थ्री, तो ये आ गया टू थ्री, ओके। ये रॉ थी, ये रॉ थी, इसको हमने कॉलम बना दिया। अब वन टू है तो इसको वन और टू, तो ये हो गया transpose of this matrix, okay. Similarly हमें इन क्वेश्चन के अंदर करना है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में ए मैट्रिक्स जो हमें गिवन है फाइव वन बाय टू और माइनस वन, ये एलिमेंट गिवन है, इसका ट्रांसपोज करना है। तो A dash is equal to हो जाएगा ये वन, ये एक सिंगल कॉलम में है तो इसको रॉ वाइज लिख देंगे, तो फाइव वन बाय टू और माइनस वन, ये हो गया आंसर, ये आ गया ट्रांसपोज। सिमिलरली सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर मैट्रिक्स गिवन है A is equal to one minus one two और थ्री, तो इसका ए डैश करने के लिए रॉ की कॉलम, कॉलम की रॉ, तो ये रॉ है तो इसको लिख देंगे वन माइनस वन, ओके। ये सेकंड रॉ है तो इसको लिख देंगे सेकंड कॉलम में टू और थ्री। ये रॉ को कॉलम बना दिया, कॉलम को रॉ बना दिया, ये हो गया ट्रांसपोज। सिमिलरली थर्ड पार्ट करेंगे तो मान लिया A is equal to matrix है minus one five six root three five six two three और माइनस वन। अब आप सोच रहे होंगे ए ही क्यों मान रहे थे, आप ए बी सी डी जो भी आपको अच्छा अल्फ़ाबेट लगता है आप उसको मान सकते हो। तो मान लो ए की जगह आपको मानना है बी, तो हम बी डैश फाइंड करेंगे और बी डैश हो जाएगा इसका ट्रांसपोज, मीन्स जितनी भी रॉ हैं उनको कॉलम बना देंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस वन फाइव सिक्स, फिर रूट थ्री फाइव सिक्स, फिर टू थ्री और माइनस वन। ये हो गया ट्रांसपोज ऑफ दिस मैट्रिक्स।